हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी स्टूडेंट bsc 1st semester में है, बॉटनी का आप पेपर देख रहे हैं। बॉटनी के पेपर का नाम भी यहाँ दे रखा है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। यहाँ यूनिट बाय यूनिट भी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अपलोड कर रखे हैं पहले से, लेकिन मैं सभी छात्रों से कहना चाहूँगा, आप यूपी की किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आप चाहे यूपी की यूनिवर्सिटी से हो या फिर बिहार की यूनिवर्सिटी से हो या फिर आप यूके की यूनिवर्सिटी से हो, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्त। कहीं तीन स्टेट का सिलेबस जो है वो लगभग सेम ही है, लगभग सेम है, लेकिन यूपी के सभी यूनिवर्सिटी का सिलेबस सेम है। तो आप यूपी किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, उत्तराखंड से है, तो आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, 2022 में आने वाले हैं। यहाँ से कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मैं university by university important question दूंगा एग्जाम से दो दिन पहले, दो दिन पहले दूंगा, लगभग दस क्वेश्चन दूंगा। आप दस क्वेश्चन को पढ़ के चले जाना, रट के चले जाना, इसे कहते हैं रट के चले जाना। वहां से सत्तर परसेंट आपको देखने को मिलेगा। और यदि आप जो मैं क्वेश्चन दे रहा हूं लगभग अठारह से बाईस क्वेश्चन के बीच में होंगे, इन क्वेश्चनों को पढ़कर आप ला सकते हैं नब्बे परसेंट प्लस। यहां से नब्बे परसेंट प्लस देखने को मिलेगा। मैं पिचासी परसेंट को तो दावा कर सकता हूं, लेकिन नब्बे परसेंट प्लस मिलेगा। यहां से मैंने कुछ छोड़ा नहीं है, बहुत कुछ उठा लिया जो इंपोर्टेंट थे प्रीवियस ईयर के पेपरों को उठाकर, ठीक है, सिलेबस के आधार पर मैंने देखा है। मैं आपको तो पता है मैं कितने साल से लगातार आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ, ठीक है, और मैं जो देता हूँ वही एग्जाम में आता है, ये सभी को पता है। लगभग में जितने स्टूडेंट हमारे से जुड़े हुए हैं, ठीक है, दो ढाई लाख, दो लाख होने वाले हैं सब्सक्राइबर, इतने स्टूडेंट मुझसे जुड़े हुए हैं और सबको पता है कि जो मैं क्वेश्चन देता हूँ वो सही आते हैं और एग्जाम में कुछ नहीं आता, ठीक है। और एग्जाम से पहले भी देता हूँ, एक दिन पहले भी देता हूँ, किसी किसी यूनिवर्सिटी में, किसी दो दिन पहले भी दे देता हूँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। और हाँ, अभी तक आपने हमारे BSc Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, BSc by paper hacker channel, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ सब्सक्राइब कर लो फटाक से जाके, ठीक है, कि वहां भी वीडियो आपको सारी मिलती है। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, दोस्तों को शेयर कर दो। तो वो पहले क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। आपके पास बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी है उसको ओपन करो, उस पर टिक लगा लो। यदि नहीं है तो हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स PDF download link, उस पर टच करेंगे सारे नोट्स मिल जाएंगे आपको उसमें। और हमने ऊपर देखा है Play Store, ठीक है, Play Store app notes download link, इस प्रकार से एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है लिंक, उस पर टच करोगे <clears throat> तो आपको ऐप डाउनलोड होंगे। और हमारी PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखा है, नोट्स के, वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने फोन में। कोई इशू नहीं, आप जिससे चाहो उससे पढ़ो, आपका दिल जिससे कहता है उससे पढ़ो। आपसे मैं यही कहना चाहूंगा कि आपको कोई फेल करने वाला फायदा नहीं है, आप इन क्वेश्चनों को याद कर लेते हैं तो, और आपको याद करना है, ठीक है। तो देखो पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे सभी लोग। यहाँ इंग्लिश और हिंदी दोनों में मेंशन कर रखे हैं मैंने, आप जिससे चाहे वैसे पढ़ सकते हैं, दोनों तरीके से आपको देख सकते हो, कोई इशू नहीं आने वाला। तो यहाँ दे रखा है सूक्ष्म जीवों के जो कह सकते हैं विसंकरण की विधि क्या होती है। अब विसंकरण की विधि कैसे करोगे, तो सूक्ष्म जीवों के विसंकरण की विधि को अच्छे तरीके से देख लेना, और माइक्रोसॉफ्ट जो माइक्रोस्कोप होती है उसके बारे में वर्णन कर, आपसे पूछेगा कि माइक्रोस्कोप की वर्णन करो, ठीक है, माइक्रोस्कोपी जो होता है उसका वर्णन करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है माइक्रोस्कोप। तो माइक्रोस्कोपी को हम अच्छे तरीके से देख लेंगे, और सूक्ष्म जीवों के जो विसंकरण करने की विधि होती है वो क्या होती है, आप इतना तैयार करेंगे इसको, क्वेश्चन दोनों को टिक लगाएंगे अच्छे तरीके से। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आता है बैक्टीरियल। बैक्टीरिया तो जानते हो, तो बैक्टीरियल के जो स्टेन करने की तकनीकी कौन सी है, तो बैक्टीरिया को स्टेन करने की तरीका क्या है, तकनीक क्या है, वो आपको देखना है। अब देखो इसमें कौन कौन से बैक्टीरिया आते हैं बैक्टीरिया में, तो आपको होंगे gram positive gram negative bacteria जो है उनके बारे में आपको याद कर लेना है, उन्हें किस प्रकार से स्टेन किया जाता है वो आप याद करेंगे। <clears throat> उसके बाद में सूक्ष्म जैविक किण्वन क्या होता है, माइक्रो जो ठीक है फॉर्मेशन कह सकते हैं, तो वो किस प्रकार से होता है वो आप याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, देखो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का वर्णन आपसे पूछेगा कि स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के बारे में लिखो, तो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के बारे में आप लिख देना, ठीक है। उसके बाद में पटली प्रवाह क्या होता है, आप इसको याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है पटली प्रवाह के बारे में। अब देखो अपकेंद्रित किसे कहते हैं, अपकेंद्रित के बारे में पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑटोक्लेव के बारे में, ऑटोक्लेव किसे कहते हैं ये पढ़ लेंगे, इसको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये अच्छे तरीके से पढ़ के जाएंगे, रट के जाएंगे। क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम 2022 में आने वाले क्वेश्चन समझ लो, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा आपके आपके सिलेबस पे। आप आपके पास नोट गैस पेपर जो तो है वो तो हो गई, आपने सीरीज वगैरह ले रखी है, बस टिक लगाना है, टिक लगा लो, ठीक है। और आपको पता चल जाएगा कि हाँ ये क्वेश्चन सारे के सारे इंपोर्टेंट है, और आपको भी भरोसा हो जाएगा कि आप सीरीज लेके आए हैं और मैं आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूँ, बस इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। आपसे वादा करता हूँ कि फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अब देखो उसके बाद में क्या कह रहा है बेटा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, कोई भी दिक्कत आती आधी रात हम आपके साथ रहेंगे, आप कॉल भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आती है समस्या का हर समस्या का सोल्यूशन हम करेंगे आपके, ठीक है। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। यहाँ कह रहा है बैक्टीरिया की कोशिका संरचना क्या होती है, और लाइक जरूर करेंगे वीडियो को, लाइक जरूर करेंगे। देखो यहाँ बोला गया बैक्टीरिया की कोशिका संरचना के बारे में पढ़ लेना, ठीक है। बैक्टीरिया सेल के बारे में अच्छी तरीके से, ultra structure of bacteria cell, इसको पढ़ेंगे। और देखो यहाँ पूछ लेता है जो बैक्टीरियल प्रजनन होता है, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, तो आप जानते हैं बैक्टीरिया जो होते हैं उनके अंदर वो जनन किस प्रकार से करते हैं, उनके बारे में याद कर लेंगे अच्छे तरीके जनन के बारे में। एक होता है जीवाणु भोजी, जिसे बैक्टीरियल वायरस कहते हैं, कि लाइफ साइकिल के बारे में देखेंगे, जीवाणु भोजी की लाइफ साइकिल को अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। जीवाणु का आकार कैसा होता है, सेफ, ठीक है, तो सेफ देखेंगे, उसकी सेफ कैसी होती है, कौन कौन से आकार के होते हैं जीवाणु बैक्टीरिया, वो आप याद करेंगे, ठीक है। वायरस के संवर्धन के बारे में, ठीक है, वायरस संवर्धन, तो वायरस संवर्धन को अच्छे तरीके से देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है।
और उसके बाद में वायरस होता क्या है, वायराइड क्या होते हैं, याद रखो वायरस और वायराइड्स, इन दो में से एक क्वेश्चन पूछेगा। वायरस तो नहीं पूछता लेकिन वायराइड्स ज्यादा पूछता है। वायराइड्स क्या होते हैं, वायराइड्स की संरचना का वर्णन कीजिए, अच्छी तरीके से आप याद कर लेंगे, ठीक है। और देखो प्रियोन्स क्या होता है, प्रियोन्स के लक्षण किस प्रकार को देखने को मिलते हैं, ये टिक लगा लो, प्रियोन्स क्या है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यूनिट बाय यूनिट भी हमने दे रखे हैं यहाँ, कोई दिक्कत नहीं है। और प्लाज्मिड क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ग्राम अभिरंजक किसे कहते हैं, ग्राम अभिरंजक को अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। विषाणु की प्रकृति कैसी होती है, विषाणु की प्रकृति वो देख लेंगे। बैक्टीरिया अपना पोषण किस प्रकार से करते हैं, बैक्टीरिया अपना पोषण कैसे करते हैं ये याद कर लेंगे, इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है देखो ये पढ़ लेंगे। उसके बाद में यहाँ देखो ये है यूकैरियोटिक, आप देख रहे हो यूकैरियोटिक कोशिका किसे कहते हैं, यूकैरियोटिक कोशिका को पढ़ लेना मोस्ट इंपोर्टेंट है, यूकैरियोटिक कोशिका। और यूकैरियोटिक कोशिका जब पढ़ेंगे तो उसमें कोशिकांग क्या होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह पाया जाता है, राइबोसोम गुणसूत्र पाए जाते हैं, लाइबोसोम पाए जाते हैं, ये हम पढ़ लेंगे कोशिका के अंदर। बस इतना पढ़ना है, ये सबको छुड़वा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। बात जो मैं छोड़वा रहा हूँ वही नहीं लगाना है, ठीक है, बाकी सब पे टिक लगाना है, ठीक है। उसके बाद में देखो यूनिट नंबर थ्री में हमें क्या पढ़ना है बेटा, यूनिट नंबर थ्री में देखो शैवाल में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जो जो थैल्स होते हैं उनकी संरचना के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेना, थैल्स के बारे में, ठीक है, थैल्स ऑर्गेनाइजेशन फाउंड ऑफ एंग्लिजी, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। और शैवालों के जनन किस, शैवाल अपने जनन किस प्रकार से करते हैं, रिप्रोडक्शन, और उनके महत्व क्या होते हैं ये पढ़ लेंगे। बाल बॉक्स के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये बॉल बॉक्स जरूर पढ़ेंगे, जो बॉल बॉक्स जो आप देख रहे हैं, ठीक है, सुनोबियम वॉल बॉक्स जो बोला गया है, बॉल बॉक्स में सुनोबियम की संरचना और उनका लैंगिक जनन के बारे में देख लेंगे। बॉल बॉक्स लैंगिक जनन किस प्रकार से करता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इतना पढ़ेंगे। उसके बाद उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे जो है ओडोगोमनिया। देखिए ये बहुत ज्यादा है, ठीक है, ओडोगोमनिया हम है जो ओडोगोमनियम बहुत ज्यादा पूछा जाता है। ओडोगोमनियम क्या होता है, उसका आवास के बारे में, कोश का संरचना और उसके जनन के बारे में, वो रिप्रोडक्शन किस प्रकार से करता है, उसके सेल स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है, ओडोगोमनियम का अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, ठीक है। और पॉलीसाइफेनिया की संरचना ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, उसके लाइफ साइकिल के बारे में, उसके जीवन चक्र पॉलिस, ठीक है, पॉलीसाइफेनिया के बारे में पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद एक्टोकार्पस, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। बाकी एग्जाम से दो दिन पहले तो मैं आपको इंपोर्टेंट दूंगा, लेकिन अभी आप ये पढ़ लो, ठीक है, ये पढ़ लोगे और इससे क्या होगा देखो ध्यान रखना, ये पढ़ लोगे इतना और 2022 में आने वाले क्वेश्चन है। और उसके बाद में मैं आपको बता दूं कि ये पढ़ लोगे ना तो बना बना के लिख के आ जाओगे, मतलब थोड़ा सा आपको याद भी है ना तो आप बना बना करके आ जाओगे, तो इसलिए कह रहा हूँ पढ़ के चलो बेटा। देखो आपको पता है, आपसे जो आपसे सीनियर है उनसे पूछना आप क्या क्या हुआ है, इतना बुरा हाल है, बहुत जल्दी फेल हो जाते हैं बच्चे। पढ़ लो, मेहनत कर लो, ठीक है, मेहनत करनी है पढ़ाई में तो तो कुछ कर पाओगे, वरना BSc लेना हलवा नहीं है, याद रखो, ठीक है, सबकी बक्सी बात नहीं है BSc में पास कर सके, तो इसलिए कह रहा हूँ थोड़ा सा मेहनत कर लो, ठीक है। तो एक्टोकार्पस की आवाज कैसे होता है, हैबिट कैसे करता है, संरचना और प्रोडक्शन के बारे में, जनन कैसे करता है, ये देखेंगे। बहुकोश की जीवाणुधानी क्या होती है, बहुकोश की जीवाणुधानी इंपोर्टेंट है, ये शॉर्ट में पूछेगा। कारा के जनन अंग मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये इंपोर्टेंट लगा देना बेटा कारा के जनन अंग के बारे में, ठीक है। और उसके बाद में है पल्मेला अवस्था क्या होती है, देखो पल्मेला अवस्था क्या होती है, स्टेज, इसके बारे में देख लेना है। और पल्मेला स्टेज के बारे में बोलते हैं। और अंडधानी की संरचना, ये छोड़ दो, हटाओ इसको, छोड़ दो, मैं छुड़वा देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद चौथी यूनिट में पहुंचो बेटा, चौथी यूनिट में क्या क्या पढ़ाना है, देखो चौथी यूनिट में जो हमारा है।
देखो यहाँ बोला गया है हाइड्रोसियस जो रेस्ट है, हाइड्रोसियस रेस्ट के जीवन साइकिल के बारे में, जीवन चक्र के बारे में, इसे किस प्रकार से रोक, इसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है वो आप देखेंगे, ठीक है, ये आप देखेंगे। और कह सकते हैं राइजोपस का लैंगिक और अलैंगिक जनन और उसके लाइफ साइकिल के बारे में देखेंगे। जो राइ-, राइजोपस है उसको किस प्रकार से वो इस मतलब सेक्सल और एसेक्सल रिप्रोडक्शन, इन दोनों को अच्छी तरीके लैंगिक और अलैंगिक जनन के बारे में याद कर लेंगे। और अल्टरनिया, जो अल्टरनिया है उसकी लाइफ साइकिल के बारे में देख लेना, ठीक है। उसके बाद में आता है फिलोजेनियम, फिलोजेनियम के लाइफ साइकिल के बारे में देख लेना, इसको आप याद कर लेंगे। और एग्रीकस इज मोस्ट इंपोर्टेंट, ये सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, इस पर टैग लगा दो एग्रीकस के बारे में, इसके लाइफ साइकिल के बारे में पूछता पूछता है आपसे, ये पढ़ लेंगे। और उसके बाद में ये छोड़ देना, ठीक है, इसको छोड़ो, इसको देखो मशरूम के बारे में, ये मशरूम मोस्ट इंपोर्टेंट है, मशरूम के बारे में देखेंगे। और आप जानते हैं जिसे कहते हैं कप फंगस, कप फंगस का लाइफ साइकिल के बारे में देख लेंगे, कप फंगस क्या होता है इसको आप पढ़ लेंगे, ठीक है। सिकंजा बंद मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ेंगे। हेलोकार्पिक और यूकार्पिक में अंतर पूछ लेता है, इसमें अंतर आप याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है, अ, पराजलिकता पर टिप्पणी अनुवंशिक वर्जितम, इसको छोड़ो। उसके बाद में आता है कबुका विसर्जलिका, इसको छोड़ो, हटाओ, ठीक है, यही इसको छोड़ दो, इनको, इसको पढ़ लेना, ठीक है बेटा इसको। उसके बाद में पांचवें यूनिट में हमें क्या क्या पढ़ना है, देखो पांचवें यूनिट में इसमें देख लो, लाइकेन क्या होता है, लाइकेन के महत्व, सुकाय संरचना, उसकी आंतरिक संरचना को बोलते हैं, ठीक है। तो लाइकेन क्या है, उनके महत्व क्या होते हैं वो देखेंगे। और देखो यहाँ बोला गया है छत्रक, जो उसे कहते हैं ना छत्रकों का कृषि का वर्णन करो, मतलब मशरूम की कृषि, मशरूम की कृषि कैसे की जाती है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। मशरूम की कृषि कैसे की जाती है उसके बारे में आपको लिखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। यूनिट नंबर पांच में ये दो क्वेश्चन पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं पढ़ना। उसके बाद में यूनिट नंबर सिक्स में पहुंच जाओ। यूनिट नंबर सिक्स में हमें क्या क्या पढ़ना है, देखो यूनिट नंबर सिक्स में हमें पढ़ना है, टिक लगा लो बेटा, दो हज़ार बाईस में आने वाले क्वेश्चन है, ये मजाक नहीं है, मैं बता रहा हूँ तुम्हारी जिंदगी संभल जाएगी, मैं आपको फेल नहीं होने दूंगा, कुछ भी हो जाए। मैं जो बोल रहा हूँ उसको ध्यान से देखो बस। चैनल को सब्सक्राइब करके रखो बेटा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो, ठीक है। फेसबुक व्हाट्सअप सब पे इसको वीडियो को भेजेंगे आप। उसके बाद में देखो यहाँ बोला गया पादप रोगों का वर्गीकरण कैसे होता है, तो क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट जो होता है पैथोलॉजी, उसको देखेंगे, ठीक है। पादप रोगों का वर्गीकरण के बारे में, आप पादप रोगों की बात की जा रही है तो पादप रोगों में कौन कौन से रोग होते हैं, उनके लक्षण तो दिखाई देंगे जब रोग होगा पौधों में, तो वो आप देखेंगे किस प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं और उसको हम किस प्रकार से कंट्रोल करेंगे। जब कोई पादप, कोई पौधा है उसमें कोई रोग हो गया, ठीक है, तो उसको कंट्रोल कैसे करेंगे, तो कंट्रोल करने की दवाई मेडिसिन कौन कौन सी देनी चाहिए वो आप देखेंगे, ठीक है। कौन से कीटनाशक का इस्तेमाल करना चाहिए वो सब आप उसमें पढ़ लेंगे एक बार, रोकथाम किस प्रकार से की जाती है, कौन से रोग की। यहाँ देखा रहा है पादप रोगों के संक्रमण की विधि कौन कौन सी होती है। जब पादप रोग है, मतलब पादप में कोई रोग लग गया, मतलब पौधे में कोई रोग लग गया और वो एक स्थान से दूसरे स्थान फैल रहा है, तो वो संक्रमण होने की विधि क्या है, मतलब एक पौधे से दूसरे पौधे में फैला, लेकिन क्या कारण है उसका, कोई विधि तो होगी जिसके कारण वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहा है, वो आपको देखेंगे, ठीक है।
और ये आपका बोला गया है इंक्यूबेशन अवधि क्या होती है, इसको छोड़ो, संगामी फफूंदनाशक इसको देख लेना, ठीक है, जो संवांगी फफूंदनाशक है इसको पढ़ लेना है। प्रोफाइलिसिस क्या होता है इसको देख लेना है, प्रोफाइलिसिस क्या होता है इसको पढ़ लेना, बस इसको छोड़ो। और टाइप टू क्लास इसको छोड़ो, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इतना पढ़ेंगे। अब यूनिट नंबर देखो सात में हमें क्या पढ़ना है, यूनिट नंबर सात में हमें बेटा क्या पढ़ना है याद रखना, यूनिट नंबर सात में पहुंचो, यूनिट नंबर सात में हमें पहुंचना है। देखो गन्ने का रेड जो होता है, रेड रॉक रोग लग जाता है, ठीक है, जिसे कहते हैं गन्ना का रेड रॉट रोग, जिसका रोकथाम और उसके लक्षण के बारे में। रेड रूट जो होते हैं ना, red root diseases in sugar cane, तो इसको अच्छे तरीके से देख लेना। गन्ने में लाल सड़न रोग जिसे कहते हैं, गन्ने में लाल सड़न रोग कहते हैं, उसको रोग, उसके लक्षण कैसे दिखाई देते हैं, उसके किस प्रकार से कौन सी मेडिसिन का यूज करके दवाई का उसे सही कर सकते हैं। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, गन्ने वाला याद कर लेना। यहाँ देखो दिए तो उन्होंने बहुत सारे दे रखे हैं, देखो मैंने यहाँ भी आपको काफी सारे लिख रखे हैं, क्योंकि देखो किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में आएगा, लेकिन मैं आपको इंपॉर्टेंट बताऊंगा या फालतू कुछ नहीं बताऊंगा, वैसे आपकी मर्जी, आप सारे पढ़ सकते हैं। देखो एक तो गन्ने वाला याद कर लेना, दूसरा है आलू का रेड ब्लैक रोग, ये आलू वाला देख लेना, ठीक है, red blight disease of plant potato, ठीक है। तो ये लेड जो विलाइट रोग है, इसके रोकथाम, इसके लक्षण के बारे में याद कर लेना है। और यहाँ बोल रहा है ईयरली विलाइट ऑफ पोटैटो, तो आलू की शुरुआती जो रोग लग जाता है वो उसके रोकथाम, उसके लक्षण कैसे करेंगे। लेकिन सबसे ज्यादा जो है ना ये दोनों याद करना, ईयरली विलाइट ऑफ पोटैटो और आ, कह सकते हैं लेट, ठीक है। देखो ईयरली और लेट, ठीक है, लेट वाला देखो ये लेट वाला है, ये ईयरली मतलब जल्दी, ये पहले, लेट माने देर और ईयरली माने पहले, ठीक है, शुरुआत मतलब पहले। तो ईयरली विलाइट ऑफ पोटैटो ये रोग हो जाता है, एक हो जाता है late blight diseases of potato. तो इन दोनों को अच्छे तरीके से देखना, इसमें से एक क्वेश्चन पूछेगा। सफेद क्लोरोसिस उसको छोड़ देना इसको, ठीक है। ब्लेटिंग ऑफ अरहर इसको देख लेना, अरहर का मुरझाना, अरहर क्यों मुरझाती है उसके बारे में आप याद कर लेंगे, ये एक रोग है, कोई ना कोई किसी कारण पर जाती है उसके बारे में। और भिंडी का पीला नस मोजिक रोग जो लग जाता है, ठीक है, येलो वेन मोजिक जिसे कह सकते हो भिंडी, तो भिंडी के अंदर एक मोजिक रोग कह सकते हैं, मोजिक रोग लग जाता है, पीला मोजिक रोग भिंडी के अंदर लगता है, उसके बारे में याद कर लेना। वो कैसे तो बैगन के छोटी पत्ती होने का कारण क्या होता है, तो लिटिल लीफ ऑफ the कह सकते हैं ब्रेंजिला, तो अच्छे तरीके से इसको एक बार देख लेंगे। बैगन के बारे में हो सके तो पढ़ लेना, वरना भिंडी सबसे ज्यादा भिंडी, अरहर और आलू और गन्ना ये इंपॉर्टेंट है। और नीचे और देख लो एक क्वेश्चन ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन बस, और बाकी कुछ नहीं कहूंगा। देखो एक होता है सिट्रस कैंसर, तो कैंसर ये क्या होता है, ये नींबू में सिट्रस कैंसर होता है, नींबू में सिट्रस कैंसर के बारे में पढ़ लेंगे। और तंबाकू का मोजिक रोग मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और सिट्रस कैंसर ये वाला नींबू वाला ये सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है। गेहूं का काला तना जो भाप रोग लग जाता है वो देखा गया है। और यहाँ ककड़ी मोजिक रोग, ककड़ी मोजक देख लेना, कुकुम्बर जिसे बोलते हैं, मोजिक डिजाइजेस मतलब रोकथाम, रोकथाम किस प्रकार से होती है ये पढ़ लेना, ककड़ी वाला। इसको छोड़ो, इसको छोड़ो, गेहूं वाला छोड़ दो। गेहूं का काला तना भाप रोग लग जाता है जिसे ब्लैक स्टेम ठीक है, रोस्ट ऑफ वीट बोला जाता है, तो आप इसको भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो पढ़ने में कुछ नहीं जाता, आप एक बार पढ़ लोगे तो आपको याद हो गया समझ लो, तो आप उसके बारे में बना बना के लिखाओगे। लेकिन यहाँ मैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ जो बात करूँ, इसमें जो इंपॉर्टेंट होने वाला है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, देखो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान दो। देखो एक तो ये वाला इंपॉर्टेंट है गन्ने वाला, आलू का रेड, देखो एक है लेट, एक लेट ब्लैक रोग, एक होता है ईयरली ब्लैक रोग, इन दोनों में अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, लेट और शुरुआती वाला, ठीक है। उसके बाद में अरहर का मुरझाना वाला और भिंडी का नाशक मोजिक रोग वाला और गन, और उसके बाद में सिट्रस कैंसर, तंबाकू कैंसर, इसको टिक लगा लो फटाफट। और एक में लास्ट में कहूंगा कि ककड़ी का मोजिक रोग, ठीक है, और गेहूं का कला भाव रोग जो हो जाता है वो देख लेना, बस इतना पढ़ लेना, बाकी कुछ नहीं कहूंगा कि भाई एक्स्ट्रा तुम कुछ पढ़ो, बस इतना ही बहुत है, ठीक है। हो सके तो पढ़ लेना, वरना गेहूं वाला भी छोड़ देना, बताओ और क्या बताऊँ, मतलब यार पढ़ने के लिए थोड़ा पढ़ सकते हो तो पढ़ लो यार, ठीक है। बाकी दो दिन पहले तो मैं आपको बता ही दूंगा कि ये पेपर में आ रहा है, तो वो उसी तरीके से आप पढ़ लेना, ठीक है। लेकिन फिलहाल अभी तुम पढ़ लोगे इन चीज़ को तो थोड़ा समझ में आ जाएगा, समझने के लिए पढ़ लो, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में देखो यहाँ आठवीं यूनिट है लास्ट पे, लास्ट यूनिट से पेपर की, इसमें सबसे इंपोर्टेंट क्या है, देखो इसमें है विटामिन क्या होता है, विटामिन के बारे में पढ़ लेंगे, विटामिन कितने प्रकार होते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इंजाइम का वर्गीकरण, उनके नाम पद्धति के बारे में पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। रिकम्बोनेट जो वैक्सीन होती है उसका निर्माण कैसे होता है उसका वर्णन करो, रिकम्बोनेट वैक्सीन के बारे में पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है माइक्रोबायोलॉजी ऑफ वाटर, इसको पढ़ लेना है, और सिंगल सेल प्रोटीन इसको पढ़ लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है माइक्रोबायोलॉजी ऑफ वाटर और single cell protein most important, ठीक है बेटा। उसके बाद में आता है किण्वनीकरण क्या होता है, ठीक है, किण्वनीकरण के बारे में पढ़ लेंगे, फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है। और एजोला के बारे में हो सके तो एजोला छोड़ो, बायोपॉलीमर, बायोपॉलीमर क्या होता है इसको पढ़ लेना। जैव सूचक किसे कहते हैं इसको पढ़ लेना। ट्रांसफॉर्म इसको छोड़ो। राइजोबैक्टीरिया, राइजोबैक्टीरिया को पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है राइजोबैक्टीरिया। और लास्ट में नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु क्या होते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु, बस इतना पढ़ लेना है। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, और मैं आपसे वादा करता हूं कि आप इनको याद करके 90% लाएंगे, 90% प्लस आएगा, 90 नीचे नीचे नहीं आने की बात नहीं कर रहा। और एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको दूंगा ये जो क्वेश्चन, वो 10 क्वेश्चन दूंगा, 10 में से 7 क्वेश्चन आपके फंसेंगे, मतलब 70% वहां से मिलेगा आपको, और आप अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। मतलब कुछ भी हो जाए, दो दिन पढ़ाई करके भी आप अच्छे नंबर ला सकते हो। तो हम आपके हमेशा हर हर तरीके से आपके साथ खड़े हैं, बस टाइम कम है तो इसलिए सब कुछ आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है बेटा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जितने भी हमारे चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखे हैं सबको सब्सक्राइब कर लो यार, आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत कुछ दे सकता है, ठीक है बेटा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching video. जब भी कोई दिक्कत आ रही है तो कॉल करो, सीधे फोन करो, जो भी करना है व्हाट्सएप पे मैसेज करो, तुरंत आपका रिप्लाई करेंगे यार, ठीक है। समस्या का समाधान उतने ही टाइम होगा, और बताओ जब आप चाहोगे उतने टाइम होगा। बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching this, bye bye, tata.